हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टी फिल्मन हिस्ट्री आज हम आपको कुमार कुरव का जीवन परीशे बतानी जा रहे हैं पिचलिए शिर्वात करते हैं कुमार कुरव का वास्तविक नाम मनूच तुली था उनका उपनाम बंडी था उनकी लोग प्रियता फिल्म लव स्टोरी 1981 उनकी जन्मतारी 11 जुलई 1960 लखनाउ उत्तर प्रदेश भारत में हुई थी उनकी उम्र 66 वर्ष है उनका स्कूल बिशॉप कॉटन स्कूल शिमला उनकी शेक्षने की योगिता दसवी पास उनकी वैवाहिक स्तिती विवाहित उनकी पतने का नाम नम्रतादत उनकी दो बेटिया है साची और सिया उनकी पिता का नाम राजींद्र कुमार जो एक अभीनीता थी माता का नाम शुकला कुमार उनकी दो बेहने हैं डिम्पल और काजल उनकी कुल संपत्ती 68 करोर है कुमार गौरव का जन्व लखनाओ में नोक प्रिया बॉलिवर अभीनीता राजेंद्र कुमार और शुकला कुमार की घर हुआ था उन्हें बच्पन से ही अभीनाई और यात्रा करने का जुरून रहा है वर्ष 1981 में उन्होंने फिल्म लाव स्टोरी के साथ अभीनाई करियर की शुरुआत की जो एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई वह अपनी शुरुआती फिल्मों के कारण पूरे देश की दिल की धड़कन बन गए थे 1984 में उन्होंने स्वर्गिय अभीनिता सुनिर्दत की बेटी और संजेदत की बहन नम्रतादत से शादी की थी अस्ती के दशक में मध्य में उनका अभीने करियर बॉक्स ओफिस पर दर्शकों को कुछ खास प्रभावित नहीं लगा जिसके चलते उनकी एक के बाद एक फिल्म फ्लॉप होती रही वर्श 1993 में उनके पिता राजेंदर कुमार ने अपने बेटे कुमार गवरव को करियर को पुनल जीवित करने के लिए मादुरे दिक्षित के साथ एक फिल्म फूल बनाई लेकिन दुर्भाग्य वर्श वह फिल्म भी फ्लॉप रही अपने फिल्म फूल की विफल्ता के बार उन्होंने अभिनाई से ब्रेक ले लिया 1999 में उन्होंने कुछ टेलेविजन शुंकलाओ में भी कार्य किया उसी वर्श उनके पिता राजेंदर कुमार का कैंसर की भीमारी से निधन हो गया वर्श 2002 में आई फिल्म कार्टे में उनकी भूमिका को काफे सराया गया वर्श 2004 में उन्होंने अमेरीके फिल्म गियाना 1838 में अभिने किया वर्दमान में वह एक पजटन और यात्रा कमपनी को चला रही है अगर फिल्म एन हिस्ट्री के ये जानकारी आपको पसंद आए तब प्रीज इस चानल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब परना ना भूरे धन्यवाद